गुद मौरिंग श्रेंद्स अफ्लास फिर्स हावफ आर्य यूल आपूप् You'll are Happy and Fine is today this is your Hindi background class यह आपकी Hindi background की Class है so now आज़ वुण चाक्टर नंबर 10 स्टार्ट कर रहे हैं आपका समा नर्थ वाली शब्द या समा नाथी शब्द हम आज जानेंगे समान अर्थ वाले शब्दों को जिसे समान अर्थी भी बोलते हैं, समान अर्थ वाले शब्द भी कहते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से परें सबी वीडियो को कैरफुली देखेंगे और अच्छे से समझेंगे क्या होते हैं समान अर्थी एक जैसा अर्थ परकट करने वाली शब्दों को समान अर्थी या समान अर्थ वाली शब्द कहते हैं क्या बोलते हैं जिन शब्दों का अर्थ समान होता है मतलब जिन शब्दों का मतलब एक जैसा होता है एक होता है उन्हें हम समान अर्थी कहते हैं जैसे अनिल मेरा दोस्त है, अनिल मेरा मित्र है, सूरज निकल आया, सूर्य, निकल आया, इस्ट्रेंट्स आपने क्या देखा, दोनों सेंटेंस हैंगे, दोनों वाक्य सेम हैं, क्या फरक है, अनिल मेरा दोस्त है, मैंने दोस्त बोल दिया है, अनिल मेरा मित्र है, मैंने यहां बोल दिया है, मित्र, दोस्त को भी दोस्त बोलते हैं, सूर्य दोस्त और मित्र एक ही जैसे अर्थ वाले परकट करने वाले शब्द हैं, दोस्त भी और मित्र भी, सूरज निकल आया, सूर्य निकल आया, इन दोनों के भी अर्थ समान है, सूर्य और सूरज, और एक्जाम्पल लेते हैं, तो क्या है दोनों का सेम है एक जैसा आर्थती कौन से शब्द है समानर्थी शब्द है समानर्थी शब्द है समानर्थ परकट करने वाले जैसे बगीचे में फूल खिले है बगीचे में फूल खिले हैं बगीचे में पुश्प खिले है तो आपने क्या देखा यहां मैंने फूल बोल दिया यहां मैंने पुश्प बोल दिया क्योंकि दोनों का मीनिंग कैसा है दोनों का अर्थ कैसा है समान है स्टूरेंट्स फूल और पुश्प दोनों का अर्थ समान है एक्जाम्पल लेते हैं वर्शा हो रही है बारिश हो रही है बारिश हो रही है तो आपने क्या देखा वर्शा और बारिश ये सबी क्या है समानर्थ परकट कर रहे हैं तो एक जैसार्थ परकट करने वाले शब को क्या बोलते हैं समानर्थ शब ये समानर्थ बताने वाले शब कहते हैं वो किस रेंड्स जैसी आपने देखा सूर्य सूरज वर्षा बारिश मित्र दोस्त फूल पुश इन सब क्या है स्ट्रेंट्स एक सा अर्थ है इन दोनों वर्ड्स का क्या है सेम अर्थ है जैसे स्कूल और विध्याले इन दोनों का भी अर्थ एक है तो ये कैसे शब्द है स्ट्रेंट्स ये सब कैसे शब्द है यह हैं आपके समानर्थ वाले शब्द ओके चली और और एक्जाम्पल लेते हैं धर्ती धर्ती के और क्या-क्या समानर्थ शब्द हो सकते हैं भू भू प्रित्वी ये भी क्या हैं दोनों का सेम अर्थ है श्रेंट्स पानी पानी को हम और क्या-क्या बोलते हैं जल है ना बोलते हैं ने जल और क्या बोलते हैं नीर जल और नीर चलिए और एक्जाम्पल लेते हैं कौन पेड़ पेड़ को क्या बोलते हैं व्राक्ष शमान अर्थ और कौन सा इसका व्राक्ष विटप है ना च्रेंट्स हवा हवा को और क्या बोलते हैं वायू समीर तो ये सब क्या है च्रेंट्स ये सब समान अर्थ शब्द है इन सब का ये दो अर्थ निकल रहे हैं धर्थी को भू भी बोलते हैं पानी को जल भी बोलते हैं नीर भी बोलते हैं दोनों क्या अर्थ कैसे समान है पेड़ व्राक्ष विटप हवा वायू समीर ओके ये सब ही क्या है ये सब ही आपके हैं समानार्थी शब्द, समानार्थ बताने वाले शब्द I hope आपको अच्छे समझ में आ गया है समानार्थी किसको बोलते हैं आपको घर पर चिज़े वीडियो को देखना है और अच्छे समझना है I will see you in the next video Thank you all of you, have a nice day पढ़ते रहिए